हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो चलिए आगेता शुरू करते हैं लास्ट हमने किया था तो हमने देखा जब मैं आर्ग्योंट को चेह से इसके रिखता हूं तो यह ओता है जनल आर्ग्योंन्स ऑन्ट कि इसे अंदर वेल्यू इसके रहे आती हैं गिर्ग्यों वेल्यून गेखे कुछ प्लस से अ तो यह एक्स एक्स है और यह कोई भी पॉइंट अगर जैड है तो आर तो क्या होगा यह इस टो आर हो जाएगी और यह जो एंगल है यह टिक्टा हो जाएगा अग मैं अगर इस एंगल को एंटी क्लोग वाई डिरेक्शन में तू पाइ से रोटेट करणों एक सर्कल कितने से तो जो मैं इसको तू पाई से रोटेट करता हूं तो यह वैल्यू क्या जाएगी शिटाई चेल लिक्या जाएगी तो फिट आप 10 पाई आजाएगा जाएगा तो अगर मैं इसको ऐसे रोटेट करता हूं तो वैल्यू तो अपिस को यह आएगी नहीं मैंने चेंज क्या करती है इसमें तू पाई सब्सक्राइट कर दिया उसके इसमें आप सो इस इसे इंफाइट आप सब्सक्राइट के एक वैल्यू दुडा लेकिन अर्ग्मेंट जाएट कितने पॉसिब्ले उसके तो इस एक जड की लिए ऐसे कितने अंगल पॉसिब्ल हैं बार बार और ऑर उप्टेप करते लू इसको जाए तो एसे इंफाईट एंगल आ तो integer to infinite наверное we仁 होगी ृ शलते जाएं तो यह infinite value function होता है इसी तरह से जिब मैं किस argument की भाद करका यह पेपरेशि chirpary 8 इसमें बसे'll यह जाएगा इसकी एक value होगी इसnya single value or function अब यह को फंक्शन में डिफाइन कर दिया f of z is equal to fitta where fitta belongs to 0 to 2 to by close interval तो जड़ा देखों यह किसको किसम मैप करेगा यह z को इपकोंट है यह किस्टें सारो जाएगी यह angle हिटा हो जाएगा तो यह z को यह function z को किसम मैप कर देगा उसके argument में तो इस z के corresponding यह argument है और आप यह बदाओ क्या argument की value 0 और 2 by पर जो मैं हिटा की value 0 लेटा हूँ चलो हिटा 0 यहां पर हो जाएगा यह जाएगा यहां पर हिटा 0 कब होगा यहां पर हिटा 0 होगा ना और हिटा 2 by कब होगा 2 by यह पर होगा 0 के यहां पर आता है और 2 by यह पर आता है तो यानि कि 1z के लिए यह स्पे लिए 2 लोगा यह पर होगा लेकिन जब मैं Z को यहाँ पर लेता हूँ, इसonce अग्शीव प्रूमा इसUhस फे को दिसफे को क이는 VAD करना है इसी तिने τοज है फ बिख अ जीडा लिए ब्लोंग तो यहाँ बता यह कितनी VAD फॉंक्शन होगा जो से 4 पै प्र गैहा तो ₹ग जो एक बर यहाँ पर पर दुपारा 2 पाई से दुपारा गोड़ पाई तो Z की जितनी भी वैल्यूस हैं हरे वैल्यू पर यह दो वैल्यू देता है लेकिन यह वाले देखो 0 खिटा की वैल्यू 0 जो होगी उसके उपर भी एक Z है वैं एक Z की वैल्यू के लिए तो उसका आर्गवमेंट जीरो भी ओ सकताै तू family यह थितना फॉरद बीए हो सकता है, फॉरद बाई हो सकता है, 6.5 नहीं हो सकता है, 6.5 नहीं हैं रहोड़ है ले यह 3-valued function है, z की 8 value बेती है, यह तो 3 values possible है जब भी मैं z फू पो जिट एकसे पहे लो तो तीन वेलिव को सिब आपको अनुट कहीं हो नहीं हो जो एकसे सिर्फिरल Κण जब f दो में फिटा कहा दू उचिटा बिलोंग चरहा हूँ माइमस पाई, तो पाई क्लोजिंटर, ये कितने वेलिव फुंक्शन है विए सिंगल वैलोड फंचन, देखो, 0 यहां पे आएगा, 0 से πाई तग मैं आ पे गाए, 0 इंक्लूड हो गया है, इस पोइंट को मैंने इंक्लूड रदिया, और πाई को भी इंक्लूड रदिया, तो 0 से πाई तिम जा चुछी, क्या क्या रहेगा को माइनस पाई से 0 उपन रहेगा इस इंट्रड़ को मैंसे लिख सकता हूं इंदोन भी इजूनियल में यह तो इंप्लूड पर भी हमें आप 0 से पाई देखो क्या होगा जो जिरो से माइनस पाई ओपोसित डारेक्शन होगी यह डारेक्शन तो जिरो गो भी इंग्लूड नहीं किया मैंने ओनाए माइनस पाई को इंग्लूड किया तो कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं पुरे सर्फल पर जो दो बारी बीट अब रही हो अब आते ही बाת बताओ प्रिंसीपल और जनल आ की रैलेशन तो क्या होताHo चाल प्रिंसिपल अर्गय मैं कैसे कृक्टि होथा है तो अगर आपको प्रिंसिपल आडूमेंट निकालना आ रहा तो मैं जर्रल आर्गिमेंट राम से ही का सकता हूं उसमें टुवेंट पाई एड़ दूआ अब देखो यह प्रिंसिपल आर्गिमेंट कैसे निका देगे कि दो हम एड़ आर्री का सकता है हो डो फाइंड प्रिंसी प्रिंसिप्ल अव्द संपेटम किसे आशे हैısı जाएका माल है यह एकस apresent ﷺ है और यह वाइकस वसे आपको जैडे की वैलू दे दे आपको जैड्ण की वैविवे कुछ भी दे दिका जैडी प्लस थी आईट आइटकू सब्सक्टो जैडे गा दो लेकिन उसने एक्स से इंगल बनाया यानि की आर्ग्यूमेंट वो कैसे निए अब ज़रूर नहीं है यहां पर हो सकता है इसमें भी हो सकता है एक्स यह उपर भी लाई कर सकता है तो हो वो कहीं पे आ सकता है तो हम अभी चार बीकिस नेगे जब यह फश्ट काड़नें विलों कर रहा हो सेंगी क्वार्णें विलूं कर रहो थर्ड क्वाणें विलूं कर रहो और 4 विलूं इप चलो करते हैं मैं फृर्ष्टिक्स लेके चल पड़ा झाल तो देखें, जब z first quadrant में belong कर रहा हूं, मान लिया कि यह तो x axis है और यह y axis है, z मैंने first quadrant में ले लिया, अब z की value क्या होती है, x plus i to y, योकि x, y का सकते हैं, अब देखो, z से जो origin की distance होगी, यह बाड़े जो distance है, मान लिया कि यह o origin है, 0, तो इस z की origin से distance यह होगी बताना, वो की z mode, और उसको मैंने मान लिया, ठीक है, मैं निकालना चाहता हूं यह angle, जो z और o के वीच की distance ने, x axis है जो angle बना है, उसी को argument कहते हैं, तो वो angle मान लिया, ठीटा बना लिया, अब मैं ठीटा के वारे निकाला चाहता हूं, जेको मैं ठीटा कैसे निकाला हूं, कि काम करते हैं, मैं यहां से यहां बेपर पेंडियोड आ लेता हूं, अब यह length कितनी हो जाएगी बताओ, y के एकवल होगी, लेकि मैं ठीटी बात करना हूं, तो y मोड लेके चाहता, ठीक हैं, ऐसे ही यह वारे distance कितनी हो जाएगी, यह एक्स मोड हो जाएगी, ठीक हैं, यहां से 10 खिटाइग बेपर निकालो, 10 खिटाइग जिपएगी तो, बोलो, देखो, y मोड बाहे, x मोड बाहे, तो फिटाइग आजाएगा, 10 inverse of, y मोड बाहे, x मोड, which is equal to, 10 inverse, y मोड की value बुट कर तो, y मोड क्या होगा, y मोड क्या होगा, y मोड y के एक वल है, x मोड भी x के एक वल है, तो यहां से आर्गुमेंट क्या आगा, आर्गुमेंट of z is equal to, rickta is equal to, 10 inverse of, y by, x, य आजाएगा, तो यह सारे नहां होगा, तो मैं यहां पर फर्स्ट केस इपर था हूँ, फर्स्ट क्वाइट में तो फर्स्ट केस थापना, उसमें क्या आया है, rickta is equal to, 10 inverse of, y by x, ठीक है, when it lies in second quadrant, जब उस second quadrant में लाइक करेगा, तो किस तरहीं situation बन भी होगी, यह x, x is y, x is, तो z यहां सी का रहा हो, second quadrant माल लिए z, अब यह z है, तो इसकी value क्या होगी है, x plus i tau, और z की origins of distance, यह जो को है, इस origins of distance, वो क्या हो जाएगी, जब लिए z more is equal to r, मैं निकालना चाहता हूँ इसमें x x का कितना angle बनाया, तो यह एंगल कितना बनाया है, यह एंगल निकालना है, यह एंगल माल लिए ठीक्ता है, यह एंगल में डाइट निकाल सकता है, इसको मैं किसे इस में निकाल दो बताहाँ, चलो यह एंगल तुम्हें निकाल सकता है लेकिन मैं वही 10 ही वाड़े पूर्ण लगा के यह वाड़े एंगल निकाल सकता हूं जैसे ही एंगल आएगा तो 180 मेंसे मैं इस एंगल को सब्टेट कर लोगा लिटा की वेल्यू आजाएगा तो अब देखो क्या करें एग मैं इसकी वेल्व निकाला चाथ को मैंने इसको एल्फा मैं यहाँ से निकालो 10 अफ गया 10 alpha क्या होगा, perpendicular upon base, यानि y mode by x mode, यहाँ से alpha की value आ जाएगी, 10 inverse ओको y mode by x mode, which implies alpha is equal to 10 inverse, y mode की value बता हो क्या है, y तो positive है, तो y mode क्या हो जाएगा, प्लस का y, अब ओने x mode क्या हो जाएगा, यह negative x axis है, x mode minus x के बता होगा, 10 inverse में आपको पता है क्या माइनस बारा जाता है, so that is equal to minus of 10 inverse y by x, यहाँ, लेकिन मैं ठिक्टा के value में बता हो, तो ठिक्टा बता हो क्या हो जाएगा, pi minus alpha, pi minus alpha is equal to, pi alpha के value जाएगा, minus minus plus, यह आगे 10 inverse of y by x, यहाँ, second case में value क्या आई, argument हो जाएगी value आई, pi plus 10 inverse of y by x, यह formula आपको यहाँ रखने है, second case में ठिक्टा आएगे, अब करते हैं, third quadrant थी बात, तो third quadrant को करने से बहले, आपको इस बात कोच्छे समझे ना पढ़ेगा, जब मैं first two quadrants से लेके चलाएगा, तो मैं anti-clockwise direction ले रहा था, यह लोग हिट्टा है, यह काँ से काँ तक भी लोग तरह है, minus pi से, pi close तक भी लोग तरह है, तो इसको मैं किस तरह से लेक सकता हूँ, minus pi, zero open union, zero to pi, इस तरह से लेक सकता हूँ, तो zero से pi तक तक तो यह क्या है, यह anti-clockwise direction, जो इंप उसे पॉजिटिव डिरेक्शन है, और यह zero से यह वाले माइनस pi है, यह वाई direction, अभी तक तक तो मैं इस direction में चलना था, वो तो anti-clockwise direction थ तो इन दो हो quadrants के अंदर तो आपको positive direction लेगे चलनी है, इस quadrant में negative direction लेगे चलनी है, इतनो हो quadrants है, 3rd और 4th में opposite direction आई, तो opposite direction की हो जैसे minus sign आईगा, तो लो पाई direction को negative लेते हैं माहले हैं यह x x से y x से z कोई complex number, which is equal to x plus i to y, अगर यह x plus i to y है, और यह origin है, तो origin से z की distance है, बताओ, यह origin से z की distance क्या हो जाएगी? z more, which is equal to a, यह हो जाएगी, अब मैं यहां से यहां पर पेंटेगों डालता हूँ, यह जिन distance क्या होगी? y mode होगी, और यह distance होगी, x mode, मैं निकालना क्या चाता हूँ, अब की बाते को मैं यह वाले अंगल निकालू हो जोगा, अब negative direction है, तो मैं यह angle निकालू हो, यह angle, माहले यह angle fit है, अब मैं यह कैसे निकाल सकता हूँ, अगर मैं इतने की value निकाल तो pi में से, इसको separate करता यह angle मैंने alpha माले है, तो यहां से 10 of alpha क्या होगा, यहां से 10 of alpha क्या होगा, perpendicular foundation की y mode upon x mode की value, तो alpha जाएगा 10 inverse of y mode by x mode, which is equal 10 inverse of y mode की value, 3rd quadrant में x negative और y mode, दोनों ही negative है, तो यह minus y होगी minus x, which is equal to 10 inverse of y by x, यह आजएगा, यह तो i alpha की value, अब मैं ठिट्टा होगा यह से निकालू देखो, अब यह जो ठिट्टा जो होगा, argument of z होगा, प्रिंसिपल argument होगा, वो क्या आता, pi minus alpha आता हो, यह ठिट्टा जो होगा, यह अपोजिट डिरेक्शन इंगे, तो यह ठिट्टा आता है, तो minus of, pi वे से alpha सब्टेट करो, pi minus alpha, which is equal to minus of, pi minus alpha, 10 inverse of y by x, which is equal to minus 5 plus 10 inverse of y by x, अब यह फ्रून आपको याद रखना है, first quadrant में तो value is equal to 10 inverse of y by x, second quadrant में pi add हो गया था, third quadrant में minus pi add हो जाएगे, ठिक है, तो इसमें से pi subject हो जाएगे, third quadrant में case क्या है, अभी क्या है, अभी क्या है, फिट्टा है, यह मैंने गल्ब लिख देगे हैं, यह ठिट्टा की value क्या हैग 5 plus 10 inverse of y by x, तो third में क्या जाएगे, minus pi plus 10 inverse of y by x, ठीक है, अभी देखो 4th quadrant में क्या है, यह माल यह x axis है, और यह x axis है, यह z को गी point है, 4th quadrant के अंदर, जो की x plus height हो जाए, यह horizon है, horizon है, horizon की z से होडिशन होती है, वो z more होती है, जो की r के equal है, अब मैं इंगल निकालना चाहता हूँ यह, खिट्टा, negative direction में, तो अब यह बतागी कैसे निकालों मैं, यहां से यह पर 10 लो टाल, यह value क्या होगी, by distance होगी है, by mode होगी है, और यह बारी value क्या हो जाएगी, यह horizon जो O है, उसको मैं यह आप लिए करता हूँ, यह हो जाएग y mode by x mode, ठिट्टा is equal to 10 inverse of y by x, ठिट्टा is equal to 10 inverse of y by x, ठिट्टा is equal to 10 inverse of y mode की value क्या होगी है, यह बारी value क्या होगी है, by negative है, तो minus है, upon x mode, x positive है upon x, which is equal to minus of 10 inverse y by x, अब यह question आदे कैसे चले हम, ख्लोग पाही चलाना, तो जो गाम होई, गाम होगी होगा, इसमें मैंने overall जो भी answer आँच्टा नेग्ति होगा है, तो इसल्ले होगा, तो इसल्ले होगा, तो आर्गुमेंट उबगी उग्च्टा प्रिंसिपल आर्ग्पेंट उच्टा ख्यो कि प्रिंसिपल यहां पे चो टेवर Row रिप्र्सेंlt कर रहे है इसको प्रिंसिपल आ चुछ जिस पूर रिपर्सेंट है इसको प्रिंसिपल के नहुसारण हो दो प्रिंसिपल सब्सक् demasiado can i को कि अब है को फ्रू आएं है तो यह चारहों के चारु फोर्मम्ले ही आपको याद रफनες हैं के फर्स्ट को डिण प्रिंसिपल rainy में कैसे निइकालते हैं। 2nd में कैसे निइकालते हैं, 3rd में कैसे 3rd में कैसे निइकालते थर्ड में कैसे निइकालते है। देखो मैं थhoun यादकरा जिता हुआ। वंस्ट क्वार्टन दूनों कें देन सो थैंड यीक को इसमें तो पाई होता है इसमें माइनास पाई होता है और यह एकशांपल करते हैं अब आर्गुमेंट निकालो 1 प्लस आए ठागा और जनरल आर्गुमेंट भी निकालो 1 प्लस आए ठागा तो अब आप ऐसे निकालेंगे अगर ऐसे ही आर्गुमेंट निकालना चाहता हूं मैं 1-1 और y-1 तो x तो बन रहे है और y-1, 4th part अगे तो इसमें क्या होता 10 inverse of y by x, y की value है minus 1 और x की value है 1, that is minus 12 आजाएगा तो 10 inverse of 1 that is equal to minus pi by x, very simple, जो आर्गुमेंट क्या हो जाएगा, now minus 5 by 4 plus 2 and pi ऐसे ही आर्गुमेंट अगर निकालेंगे, इसका निकाल अपकी बार, minus 1 plus i अगले, x की value minus 1 और y की value plus 1, second part second part में क्या आपका है, pi plus 10 inverse of x, so pi plus 10 inverse, y की value यहाँपे 1 है, x की value minus 1 है that is equal to pi minus 12 आजाएगा, 10 inverse of 1, that is equal to pi minus, इसकी value pi और 4 होती है, यह कहाएगा, 4 minus pi, 4 pi minus pi, यानिके 3 pi by 4, ऐसे ही दोनों negative होगे, जब दोनों negative होगे तो बता हो क्या होगा, argument माइनस और माइनस आएगा, दोनों negative third quadrant में होते हैं, minus pi, देखो minus pi plus 10 inverse y by x, plus 10 inverse of y और x दोनों ही minus 1 है, तो अपन divided दोनों बना जाएगा, तो यह आएगा, minus pi plus pi by 4, इसको solve कर रहेगा, ठीक है, क्या जाएगा, minus 4 pi plus pi, यानिकी minus 3 pi by 4, general argument कैसे जाएगा, उसमेट को empire कर दोगी, तो इस सारे के सारे किश्यों आप अराम से कर सकते हो, अब एक बात और नहां दिला देता हूँ, जब argument axis, जब z axis पर आजाएगा, अभी तो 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 नहीं आगे आगे, 1st quadrant, 3rd quadrant, 4th quadrant, जब वो axis पर आजाएगा, तब क्या होगा, तब वो कितना angle बनाएगा, तब तो आपको check कर देंगे, तब तो आपको film ना लगा नहीं जरुती रही है, तो तो देखके बता सक अगर यहां पर आगे, तो कितना angle बनाएगा देखना, यह x-axis है, और यह y-axis है, जड यहां पर है, तो z से origin की distance क्या हो जाएगा, यह ओगी distance, इसने axis कितना angle बनाएगा, 0 बनाया, argument क्या बजाएगा, 0, अगर वो y-axis पर आजाएगा, जड माल यहां पर है, z y-axis पर, तो अब, इस से origin की distance क्या होगी, यह value distance होगे होजाएगा, इस distance में x-axis अचल कितना angle बनाया है, एंटी का, तो πाई वाई पर आजाएगा, ऐसे ही, जब यहां पर आजाए, z, अगर z यहां पर जबान लिए, अगर z यहां पर है, तो इस से origin की distance ही होजाएगी, तो इस distance में x के कितना इंगल होना है अब यह इंगल देखू किया मैं यह एंगल नहीं देखू किर मैं यह मैंने बताया था जब फर्स्ट और सेखंड की बात करोगे तो आप एंटी क्लोगवाई चलोगी ठीक है तब तक तुम्हें यह एंगल देखाना लेकिन अब मैं जब थर्ड और फॉर यह एंगल है पैवाई लेकिन डीज रूल आता है पोसिड डीक्सिन यह जैसे तो यह इंगल कित्ना हो जहा है हां ले माइनस फाइवाई यह आपर आजाओ यह आपर अगल बॉल्चिता लोग मैं उक्सिए बास जीरो देखानाय इसने कितना मैं पई बाद याट इसने कितन जब वो ओरिजन पर ही आजाए मतलो जब यहां पर आजाए जब यहां पर आगया तो इसके ओरिजन से डिश्टनस इतनी होगी 0 होगी, R की वैल्यू ही 0 आगी जब R की वैल्यू ही 0 आगी तो जो एंगल बनाएगी कोई ना कोई लेंद दूसरी लेंद के साथ यह अंगल बनाएगी यह कोई भी यह लेंद है इन दोने बीच लेंद को अंगल होगा जब यह लेंद जीरो होगी तो क्या अंगल बनाएगी है जब जब यह नहीं पर आगया और 0 भी यह नहीं पर है झाल झाल